आज जो tejashwi yadav का जन सैलाब उभरा है, पूरे बिहार ही नहीं पूरा देश का नजर आज पूरे बिहार पे है कि आज बत्तीस साल का युवा पूरा देश में आज चहक रहा है। आप ट्विटर देख लीजिए, सोशल मीडिया देख लीजिए, जिधर जाइए उधर तेजस्वी ही तेजस्वी लोग पुकार कर रहा है। दो बजे रात में महिलाएं, लड़कियां, पुरुष सब रोड पे तेजस्वी को एक झलक अपने नेता को देखने के लिए पागल है। अब वो समय आ गया है, ये अंत समय नहीं कहते हैं, ये लड़ाई बहुत बड़ी लड़ाई है और इस लड़ाई में सिर्फ tejashwi yadav अकेला नहीं है, tejashwi yadav के साथ वो हर लोग हैं जो इस देश से, इस बिहार से प्यार करता है। लालू यादव वो व्यक्ति है जो नीचे से लेके ऊपर उठाने का काम करते हैं, वो लालू यादव है। हिम्मत है भाजपा वाले में किसी गरीब गुरबा को टिकट देके हम नीचे से ऊपर उठाए, वो भाजपा में नहीं है। आप देख लीजिएगा, तीन तारीख को जो रैली होने वाली है, सबकी छुट्टी हो जाएगी, सबकी छुट्टी हो जाएगी। ये पूंजीपति वाले का नहीं चलने वाले हैं। ये लोग ईडी सीबीआई का छापा तेजस्वी जी पे लगवा रहे थे। अरे इन भाजपा वाले पे ईडी सीबीआई का छापा होना चाहिए। इनके पास इतने पैसे कहाँ से आया जो बड़े बड़े विधायक को ये खरीद रहे हैं। और ये चेतन आनंद जिसका पूरा अस्तित्व खत्म हो गया था, राजनीति की पूरी पारी खत्म हो गई थी, और उसको tejashwi yadav ने टिकट देके सदन भेजने का काम किया। यही प्रहलाद यादव जिसका कुछ नहीं था उसको भी, और ये क्या कहते हैं नीलम देवी का तो बात ही मत कीजिए।
नीलम देवी,
नीतीश कुमार में, नीतीश कुमार ने तो कहीं का नहीं छोड़ा था अनंत सिंह को और नीलम देवी को। और नीलम देवी का जो आंसू था वो देखने लायक था, कोई पोंछने वाला नहीं था। तो ये आंसू लालू यादव नीलम देवी का पोंछने का काम किया। ये जाके उसके जनता से पूछिएगा। लेकिन आप सुन लीजिएगा, दो हज़ार पच्चीस में यही लोग नरेंद्र मोदी के नाम पे अगर चुनाव नहीं हारेगा तो फिर हमसे बतियाइएगा। इन लोगों की अपनी कोई जमीर नहीं थी, अपनी कोई औकात नहीं थी, ये सब लालू यादव का देन है।
बिहार में जन विश्वास यात्रा के खत्म होने के बाद tejashwi yadav 3 मार्च को करने वाले महारैला, उस महारैला में कितने ज़्यादा संख्या में लोग आने वाले हैं इसका कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है। लेकिन वहीं दूसरे तरफ की बातें किया जाए तो दूसरे तरफ में जो राष्ट्रीय जनता दल के विधायक हैं उन लोगों को भारतीय जनता पार्टी के लोग तोड़ ले रहे हैं और अपने साथ में शामिल कर रहे हैं। पहले 3 लोग शुरुआती में गए थे, उसके बाद फिर 3 लोग गए और आज एक और आदमी जो भरत बिंद है वो चले गए हैं, जो भभुआ से विधायक थे राष्ट्रीय जनता दल के। तो टोटल मिलाकर के कहा जाए एक तरीके से तो 7 ऐसे विधायक हैं, 8 ऐसे विधायक हैं जो चले गए भारतीय जनता पार्टी में। हमारे साथ में प्रिया राज है। प्रिया, कैसे देख रही हैं इन सारी चीज़ों को कि जन विश्वास यात्रा हुआ और उसके बाद में लगातार जो विधायक है ये जा रहे हैं, जनता का विश्वास तो मिल रहा है लेकिन विधायक जा रहे हैं।
देखिए, ये जो जन विश्वास रैली है उससे भाजपा कहीं ना कहीं पूरा डरी हुई है और ये डर ही दिख रहा है कि चोर, मतलब चोर की तरह जाके और महागठबंधन के राजद के जो विधायक है उसको तोड़ने का काम कर रहे हैं।
हम्म।
तो जो कायर लोग हैं, जो डरपोक लोग हैं और जो गलत लोग हैं, जो गलत लोग हैं वो उनकी छटनी हो रही है। तो जो गलत लोग हैं तो समझ लीजिए इसी जंग में, इसी जंग में उसकी छटनी हो जाएगी और tejashwi yadav और lalu yadav इस चीज़ से घबराने वाले नहीं हैं।
हम्म। विधायक के जाने से tejashwi yadav को डर नहीं है?
को बिल्कुल डर नहीं है।
अच्छा।
जो गलत है उसको आप कितना देर आप रोक के रखिएगा। जो गलत होंगे, जो डरपोक होंगे, जो कायर होंगे, उसको आप बांध के नहीं रख सकते हैं।
हम्म।
तो ये लोग डरपोक लोग हैं जो हमेशा से ये ये ऐसे लोग लालूवादी हो ही नहीं सकते हैं।
कैसे डरे हैं ये, कैसे डरे हैं? राजद के विधायक डरते हैं? हम्म।
ये संगी लोग हैं, संगी विचार के लोग हैं जो हमेशा से राजद में तो थे, लेकिन वही क्या कहें, बिल्कुल वही बन के बैठे हुए थे।
दीमक बन के।
तो इन लोगों को चले ही जाना तेजस्वी जी के लिए बहुत बड़ा लाभदायक होने वाला है, ये समझ लीजिए। आप सुने होंगे रामदेव बाबा का एक बयान आया है सामने में, जो रामदेव बाबा हमेशा भाजपा के हितैषी बने बैठते हैं, लेकिन आज उस रामदेव बाबा के मुंह से, जुबान से शब्द निकला तो समझ सकते हैं कि तेजस्वी का लोकप्रियता कितना बढ़ गया है। अब कोई नहीं इसको पीछा कर सकता है, कोई नहीं पीछे।
tejashwi yadav को कोई नहीं पीछा कर सकता। क्या बात कर रही हैं?
क्या सही तो बोल रहे हैं।
हाँ। अच्छा।
दो बजे रात, एक बजे रात में पुरुष ही नहीं महिलाएं, लड़कियां रोड पे खड़े होके इंतजार कर रही है पागल की तरह। वो दीवानगी देखने को आपको मिलेगा कि किस तरह से जब ये मधेपुरा जाते हैं, जब ये सहरसा जाते हैं, जब ये मोतिहारी जाते हैं और लोगों की जो भीड़ होती है, इस भीड़ से मोदी जी की नींद उड़ गई है।
क्या बात करें, मोदी जी डर जाएंगे तेजस्वी से?
क्या बात करते हैं?
हाँ।
अरे क्यों नहीं, क्यों नहीं, मोदी जी बिल्कुल डरे हुए हैं tejashwi yadav से।
हम्म। अच्छा।
और मोदी जी ही नहीं, जो भी संघी विचार के लोग हैं, जो इस तरह की बातें रखते हैं, वो तेजस्वी के इस जन विश्वास यात्रा से डरे हुए हैं। और आप देख लीजिएगा, तीन तारीख को जो रैली होने वाली है, सबकी छुट्टी हो जाएगी, सबकी छुट्टी हो जाएगी। ये पूंजीपति वाले का नहीं चलने वाले हैं। ये लोग ईडी सीबीआई का छापा तेजस्वी जी पे लगवा रहे थे। अरे इन भाजपा वाले पे ईडी सीबीआई का छापा होना चाहिए। इनके पास इतने पैसे कहाँ से आया जो बड़े बड़े विधायक को ये खरीद रहे हैं? अरे ये जो जितने आप जो बात कर रहे हैं, ये जितने विधायक जो पांच ठो है जो राजद से ही जीते थे और राजद से जो टूट के आज भाजपा के गोद में जाके बैठ गई है, ये मोहनिया की जो विधायक है संगीता कुमारी, उसके आंख में तो शर्म हया बच ही बचा ही नहीं है कि एक जिला अध्यक्ष थी वो, एक जिला अध्यक्ष थी, उसके पास कुछ नहीं था और उसको राजद ने टिकट दे के सदन भेजने का काम किया।
हम्म।
और ये चेतन आनंद।
जिसका पूरा अस्तित्व खत्म हो गया था, राजनीति की पूरी पारी खत्म हो गई थी, और उसको tejashwi yadav ने टिकट देके सदन भेजने का काम किया। यही प्रहलाद यादव जिसका कुछ नहीं था उसको भी, और ये क्या कहते हैं नीलम देवी का तो बात ही मत कीजिए।
नीलम देवी,
नीतीश कुमार में, नीतीश कुमार ने तो कहीं का नहीं छोड़ा था अनंत सिंह को और नीलम देवी को। और नीलम देवी का जो आंसू था वो देखने लायक था, कोई पोंछने वाला नहीं था। तो ये आंसू लालू यादव नीलम देवी का पोंछने का काम किया। ये जाके उसके जनता से पूछिएगा, नीलम देवी के जनता से पूछिएगा।
ये ठीक है, लेकिन ये ये लालू यादव के चलते जीत के आए हैं।
सुनिए, ये ये पांचों जो विधायक है जो आज राजद से टूट के भाजपा के गोद में बैठे हैं, कहीं ना कहीं लालू के नाम पे वो विधायक बना।
हम्म।
लेकिन आप सुन लीजिएगा, 2025 में यही लोग नरेंद्र मोदी के नाम पे अगर चुनाव नहीं हारेगा तो फिर हमसे बतियाइएगा। इन लोगों की अपनी कोई जमीर नहीं थी, अपनी कोई औकात नहीं थी, ये सब लालू यादव का देन है। लालू यादव वो व्यक्ति है जो नीचे से लेके ऊपर उठाने का काम करते हैं, वो लालू यादव है। हिम्मत है भाजपा वाले में किसी गरीब गुरबा को टिकट देके हम नीचे से ऊपर उठाए, वो भाजपा में नहीं है। भाजपा बना हुआ चीजों को कैच करती है और खरीदने का काम करती है, लेकिन लालू यादव और तेजस्वी वो व्यक्ति है जो हमेशा नेता बनाने का काम किया है।
सम्राट चौधरी का खुद इतिहास रहा है कि वो हम्म
अरे सम्राट चौधरी का नाम मत लीजिए, ऐसे लोग का क्या आप नाम ले रहते हैं। उसका पिताजी खुद लालू यादव से बने हुए हैं। शकुनी चौधरी, सम्राट चौधरी क्या बोलेंगे?
शकुनी अब तो वो नहीं रहे, अब अब तो वो नहीं रहे। हम्म
बिल्कुल नहीं रहे, नहीं रहे, वो मतलब नहीं है। लेकिन जिसका पिताजी का ही इतिहास पूरा सब कुछ लालू यादव का देन है, उसका बेटा क्या बात करेंगे। भले ही उसका बेटा आरएसएस के गोद में जाके बैठ गया है, भाजपा के गोद में बैठ के बैठ गया है, लेकिन वो दिन लोग नहीं भूल सकते हैं जब लालू यादव आज नहीं होते तो सम्राट चौधरी आज सदन में चिल्ला चिल्ला के जो छाती पीट के लालू यादव के बेटा के आंख में आंख डाल के आज बोल रहे हैं, तो वो दिन सम्राट चौधरी आपको कभी देखने को नहीं मिलता।
पगड़ी बांध के
किसी में थी हिम्मत, सुनिए ना, बहुजन को बोलने की थी हिम्मत।
तीन तारीख को कितना लोग आएगा ये बताइए।
तो tejashwi yadav कभी जात पात नहीं किया है, ये समझ लीजिए। हमेशा ए टू जेड की बात की है और माई बाप की बात की है, गरीब गुरबों की बात की है, दलित मुस्लिमों की बात की है, कभी एक की बात नहीं की है। आज जो tejashwi yadav का जन सैलाब उभरा है, पूरे बिहार ही नहीं पूरा देश का नजर आज पूरे बिहार पे है कि आज बत्तीस साल का युवा पूरा देश में आज चहक रहा है। आप ट्विटर देख लीजिए, सोशल मीडिया देख लीजिए, जिधर जाइए उधर तेजस्वी ही तेजस्वी लोग पुकार कर रहा है। दो बजे रात में महिलाएं, लड़कियां, पुरुष सब रोड पे तेजस्वी को एक झलक अपने नेता को देखने के लिए पागल है। अब वो समय आ गया है, ये अंत समय नहीं कहते हैं, ये लड़ाई बहुत बड़ी लड़ाई है और इस लड़ाई में सिर्फ tejashwi yadav अकेला नहीं है, tejashwi yadav के साथ वो हर लोग हैं जो इस देश से, इस बिहार से प्यार करता है। अभी अभी ही समय है बिहार बचाने का, नहीं तो हमारे बिहार को जिस तरह से औरों जगहों को लूटने का काम किया है, तोड़ने का काम किया है, बेचने का काम किया है, इन लोगों की साजिशें चल रही है कि किस तरह से बिहार को भी तोड़ के बर्बाद करके लूट का अड्डा बना दे। लेकिन जब तक लालू यादव जिंदा है, tejashwi yadav है, बिहार को कुछ होने वाला नहीं है। ये आप समझ लीजिए, कितना भी कुछ बड़े बड़े चैनल वाले बिक गए हैं, दिखा रहे हैं tejashwi yadav की भीड़ को, ये बड़े बड़े गोदी मीडिया कोई नहीं दिखा रहे हैं, ये फालतू की चीजों दिखा रहे हैं। लेकिन tejashwi yadav की जो भीड़ है, जो लोगों में जो उत्साह है, वो कोई नहीं दिखा रहे हैं। तीन तारीख को ये तो टेलर था, पिक्चर तो तीन तारीख को है। आइएगा सब लोग, सब लोग आइएगा, दीजिएगा अपना बेटा को आशीर्वाद, और तब देखिए कि खेला कैसे होता है।
चलिए, तो तीन तारीख को ये आमंत्रण दे रही है कि जो भी लोग हैं वो सभी कोई आए। पटना के गांधी मैदान में एक भव्य रैली का आयोजन किया गया है tejashwi yadav के द्वारा, और उसमें लालू प्रसाद यादव भी रहेंगे और तमाम जो उनके साथ में जो उनके घटक दल है वो सभी कोई मुस्तैद है। और जितने भी लोग हैं सब आप जा करके देखिए, पटना का जो एमएलए क्वार्टर है, एमएलसी क्वार्टर है, या जगह जगह पर जो भी जगह है वीआईपी, सभी जगहों पर व्यवस्था किया गया है लोगों के रहने का, खाने पीने का। आपकी क्या प्रतिक्रिया है बताइएगा कमेंट बॉक्स में। हमारा नाम keshav yadav है, public station आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।